सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में आप लोगों को सी I S F tradesman का जो प्रीवियस ईयर का यानी पिछले साल का पेपर था उसके कुछ क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, क्योंकि आप लोगों को जैसे पता होगा सी I S F tradesman के भी वैकेंसीज निकली, टोटल 824 वैकेंसीज कई सारी पोस्ट के लिए। और इसके रिगार्डिंग मैंने कल वीडियो भी डाल-, डाला था जिसमें कि मैंने आपको सब कुछ उसके रिगार्डिंग समझाया था, लेकिन फिर भी आप लोगों के कई सारे डाउट्स थे, जैसे कि क्या सभी लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, फिर I T I वाले, या फिर इसके लिए, अ, फिजिकल क्या रहेगा, कहाँ से इसका फॉर्म भरना है। तो सारे डाउट्स के आंसर मैं वीडियो के लास्ट में दूंगा आपको। और अगर आपके फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना। और एक बात और, अगर आप लोग और ऐसी वीडियो सी I S F के रिगार्डिंग चाहते हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ताकि मुझे ये पता चल सके कितने लोग सी I S F के लिए इंटरेस्टेड हैं, ताकि मैं उसी हिसाब से आगे वीडियो बनाऊँ। तो अभी शुरू करते हैं ये और देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन पिछले साल आपके पूछे गए। क्वेश्चन शुरू करने से पहले पेपर पैटर्न समझ लीजिए। रिटर्न में क्या होगा, 100 क्वेश्चन आएंगे आपके, 100 नंबर का ये पेपर होगा, ठीक है। और इसमें आपका क्या क्या होगा, मैथ्स होगा, जीके होगा, रीजनिंग होगा और कुछ क्वेश्चंस, तकरीबन 20 क्वेश्चंस आपके इंग्लिश या फिर हिंदी के होंगे। वो आपको खुद पेपर अटेम्प्ट करने से पहले आपको ये भरना पड़ेगा कि किस में आप देना चाहते हो, कौन सा देना चाहते हो, इंग्लिश या फिर हिंदी, ठीक है। तो अभी शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि बाबर व इब्राहिम लोदी के मध्य कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी। ऑप्शन आपके पानीपत की दूसरी लड़ाई, सेकंड ऑप्शन है पानीपत की पहली लड़ाई, तीसरा ऑप्शन है पानीपत की तीसरी लड़ाई या फिर खानवा का युद्ध। तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, पानीपत की पहली लड़ाई। तो पा-, पहली बात तो पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो 1526 में लड़ी गई थी बाबर और इब्राहिम, इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें कि बाबर जो है विजयी रहा। अब क्योंकि पानीपत की पहली लड़ाई हुई तो तीनों आपकी पता होना चाहिए पानीपत के जो युद्ध हुए थे, क्योंकि तीनों इंपॉर्टेंट है। सेकंड हुआ था जो दूसरा पानीपत का युद्ध 1556 में हुआ था, अकबर की जो, अ, सेना थी और हेमू के बीच में। और जो तीसरा बैटल हुआ था वो 1761 में हुआ था, ये हुआ था मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की उत्तर पूर्व की ओर बहने वाली कौन सी नदी है? नर्मदा, सोन, ब्रह्मपुत्र या फिर कावेरी। देखिए पहले तो आपको क्या करना है, हर क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करना है। जैसे मैंने क्वेश्चन बोला तो आपको अगर इसका आंसर पता है तो आप कमेंट सेक्शन में इसका ऑप्शन नंबर टाइप कीजिए, फिर देखिए आपका सही होता है फिर नहीं। तो फिर अपने लास्ट में मार्क्स भी बताइएगा ताकि आपका एक तरह से ये भी पता चल सके आपकी अभी आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। तो इसका सही आंसर होगा सेकंड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, सोन। तो सोन है जो उत्तर पूर्व की ओर बहने वाली नदी है। सोन मैं बता दूं गंगा की सहायक नदी है, गंगा जो कि सबसे लंबी नदी है भारत की। और नर्मदा की अगर मैं बात करूं तो ये बहती है ईस्ट टू वेस्ट, यानी पूरब से पश्चिम की ओर। अगर मैं बात करूं कावेरी की तो ये बहती है वेस्ट टू ईस्ट, यानी कि पश्चिम से पूरब की ओर। अगर मैं ब्रह्मपुत्र की बात करूं तो ब्रह्मपुत्र तिब्बत से निकलती है, यू टर्न लेती है और अरुणाचल प्रदेश से होके, असम से होके बंग-, अ, बांग्लादेश में जाती है और बांग्लादेश से होके ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही आंसर होगा इस क्वेश्चन को। उम्मीद करता हूँ सभी का सही हुआ होगा। अगला क्वेश्चन है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? विज्ञान, साहित्य, संगीत या फिर सिनेमा। सही आंसर इस क्वेश्चन का है ऑप्शन नंबर ए, विज्ञान। विज्ञान के लिए दिया जाता है। अगर मैं बात करूँ 2019 में किसको ये प्राइज़ मिला तो ये मिला दिशांत मयूर भाई पंचोली को ये अवार्ड मिला 2019 में। अगला क्वेश्चन है, कुमार संभव पुस्तक के लेखक कौन है? प्रेमचंद, बाणभट्ट, राजशेखर या फिर कालिदास? तो उम्मीद करता हूँ सभी का इसको आंसर तो कमेंट सेक्शन में जल्दी से टाइप कीजिए इसका ऑप्शन नंबर। सही आंसर इसका है option number D, Kalidas. Kalidas ने कुमार संभव के अलावा और भी कई लिखे नॉवल, जैसे कि अभिज्ञान शकुंतलम भी इन्होंने लिखा। तो ये सारे आपको पता होना चाहिए क्योंकि इनसे क्वेश्चंस डायरेक्टली आपके एग्जाम में आते हैं। देखिए, ये पेपर करवान करवाने का मेरा मतलब ये है कि आपको एक तरह से ये बताना मेरा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसे कि नदियों से अभी एक क्वेश्चन देखा तो नदियों से आ सकते हैं, अवार्ड से देखा कि कौन सा अवार्ड किसको मिलता है, और जितने भी युद्ध हुए थे पानीपत के, खानवा के, ये सारे आपको पता होना चाहिए। तो वो मैं आपको आगे करवाता जाऊँगा अगर आप लोग बोलोगे तो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओजोन परत का कार्य क्या है। ये क्वेश्चन साइंस से हो गया जैसा कि आपका। तो ओजोन परत का कार्य होता है जो पैराबैंगनी किरणें हैं उनको शोषित करना, जो जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ultra violet rays, UV rays, उनको जो है एब्जॉर्ब करना इसका जो है काम होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, यानी which of the following is the world's largest island? Sri Lanka, Borneo, Greenland या फिर मॉरिशस। सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रीनलैंड। अगर मैं बात करूं ग्रीनलैंड की तो ये अमेरिका यानी जिस नॉर्थ अमेरिका में जो कनाडा है, कनाडा और यूरोप के बीच में ये आइलैंड द्वीप पड़ता है जिसका नाम है ग्रीनलैंड। अगला क्वेश्चन है कि देवधर ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी हुई है? फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट या फिर वेट लिफ्टिंग। अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट में लिखें इसका ऑप्शन नंबर। आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, क्रिकेट। तो जो देवधर ट्रॉफी है वो क्रिकेट से। तो इससे क्या इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जिसमें आपकी ट्रॉफी लिखी होंगी और वो ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है वो आपसे पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस, सरदार भगत सिंह, महात्मा गांधी या फिर सरदार पटेल। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए, कई बार मैं पहले करवा भी चुका हूँ। सही आंसर इस क्वेश्चन का option number C, Mahatma Gandhi. और ये नारा कब दिया था इन्होंने? ये भारत छोड़ो आंदोलन यानी जो क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था 1942 में, तब इन्होंने दिया था। और आज आपको पता होगा महात्मा गांधी जी की जन्म जयंती भी है, सेकेंड अक्टूबर। अगला क्वेश्चन है और आपको ये कमेंट बताना है कि महात्मा गांधी की आज के दिन यानी इस बार कौन सी जयंती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? अब्राहम लिंकन, वॉशिंगटन, एंडरसन या फिर जॉर्ज डब्ल्यू बुश। सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा option number A, Abraham Lincoln, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनसंख्या के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व है, यानी जो जनसंख्या का जो घनत्व है जिसको इंग्लिश में पॉपुलेशन डेंसिटी बोलते हैं, वो कितना आपसे पूछा है? 381, 383, 385 या 382। सही आंसर इस क्वेश्चन का है ऑप्शन नंबर ए 381, 381 व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। अब आपको पता होना चाहिए कि जो जनसंख्या गणना होती है वो कब होती है, तो ये 10 साल में एक बार होती है। जैसे 2011 में हुई थी पिछली बार, तो अगली बार होगी, आपको कमेंट में बताना है।
अगला है, बिस्मिल्लाह खां किस वादक यंत्र से जुड़े हुए थे? शहनाई, बांसुरी, तबला या फिर संतूर? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शहनाई। अगला क्वेश्चन है, भारत चीन के मध्य कौन सी सीमा रेखा है? डूरंड, रेडक्लिफ, मैकमोहन या फिर सैंतीसवीं समांतर रेखा? सही आंसर इस क्वेश्चन का है option number C, McMahon. McMahon line अलग करती है भारत और चीन को। अगर मैं बात करूँ डूरंड, तो डूरंड सेपरेट करती है, अलग करती है पाकिस्तान और अफगानिस्तान को, और जो रेडक्लिफ होती है वो भारत और पाकिस्तान को अलग करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? William Bentinck, Lord Canning, Lord Dalhousie फिर लॉर्ड डफरिन। सही आंसर इस क्वेश्चन का है option number B, Lord Canning. अब हम कुछ देखते हैं रीजनिंग के क्वेश्चंस। अब देखिए, मैंने कुछ आपको जीके के करवा दिए, उससे आप समझ गए होंगे कैसे क्वेश्चंस आएंगे आपके रिटन टेस्ट में। रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। तो अठारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, पहले अटेम्प्ट कीजिए और ऑप्शन आप देख सकते हो आठ, नौ, दस, ग्यारह, और कमेंट में अपना ऑप्शन नंबर टाइप कीजिए कौन सा सही होगा। तो अब चलिए इसका देखते हैं सोल्यूशन क्या होगा, कैसे यहाँ पर क्या आएगा। देखिए, चार और पाँच के बीच में कितने का अंतर है? एक का। पाँच और सात के बीच में कितने हैं? दो का। यानी क्या कितना हो रहा है? डबल हो रहा है कि नहीं? एक का दो, एक का दो हो गया, यानी इसका डबल हो गया। तो इसका डबल कर दो, दो का डबल कितना होगा? चार। तो सात में चार जोड़ दो ग्यारह। अब देखो ग्यारह उन्नीस के बीच में क्या होना, कितना चार का दुगना जोड़ना चाहिए, आठ जोड़ना चाहिए, तो आठ ही तो जोड़ा ग्यारह और उन्नीस के बीच में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ग्यारह। किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है कमेंट में आप पूछ सकते हो बिल्कुल। अगला क्वेश्चन है नाइनटीन्थ नंबर, यदि ई को बाईस लिखा गया, बेड को सत्तर लिखा गया, तो ब्रेड का तुल्य कितना होगा? ये भी क्वेश्चन अगर आप थोड़ा सा इसमें अपना माइंड यूज़ करो तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो देखिए ई का अगर आप अल्फ़ाबेटिकल नंबर देखो तो पाँच होता है, जैसे ए का क्या होता है एक होता है, बी का दो होता है, ऐसे ई का होता है पाँच। अब यहाँ पर लिख रखा है बाईस, अब सत्ताईस में आप पाँच हटाते हो तो आपको बाईस मिलता है, ठीक है। चलिए यही कॉन्सेप्ट लेके हम आगे बढ़ते हैं। अब बेड, बेड बराबर सत्तर लिखा हुआ है, यानी इसमें भी जो उसका अल्फ़ाबेटिकल नंबर होगा उससे हम बाईस को घटाते जाएंगे। जैसे बी का कितना होता है दो होता है, तो बाईस में से दो घटाएंगे कितना आएगा पच्चीस, ठीक है। ई, ई का भी देखा बाईस है, ठीक है, यानी सत्ताईस में पाँच घटाएंगे तो बाईस आएगा। और डी का कितना होता है चार होता है कि नहीं, सी के बाद सी का तीन, ए का एक होता है, बी का दो होता है, सी का तीन और डी का चार। तो अब सत्ताईस में चार घटाओगे तो तेईस आएगा। तो अब इस पच्चीस, बाईस और तेईस को जोड़ोगे तो ये सत्तर मिलेगा आपको, यानी कि जो हमने कॉन्सेप्ट लगाया था सत्ताईस में घटाने वाला वो सही है। वैसे ही आपको यहाँ पर एग्जैक्टली करना है ब्रेड में। अब देखो पूरा ब्रेड का कैलकुलेट करने मत बैठना, क्योंकि बी ई डी का तो हमको पता ही है ना, तो बी ई और डी का पता है सत्तर है, है कि नहीं सत्तर। अब आर और ए का निकाल के सत्तर में जोड़ देंगे तो अपने आप आंसर आ जाएगा। तो अब आर का पोजीशन क्या होता है, तो एस का तो होता है उन्नीस, जितना आप, आपको पता होगा, वैसे ही आर का हो जाएगा अठारह। तो सत्ताईस में अठारह घटाओगे तो कितना आएगा नौ आएगा। और अब ए का, ए का देखना है ना, तो ए का कितना होता है अल्फ़ाबेटिकल नंबर एक होता है, सत्ताईस में घटाओगे छब्बीस, और छब्बीस नौ जोड़ोगे पैंतीस, और जो पैंतीस आया आपका उसको आपको सत्तर में जोड़ देना, तो आपका आंसर आ जाएगा एक सौ पाँच, ऑप्शन नंबर सी। ये जो बाकी के दो क्वेश्चन है बीस और इक्कीस, ये अपने आप से देख लेना क्योंकि ये ऐसे एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पर मेरा मेन जो मकसद है वो आपको कैसे क्वेश्चन आते हैं वो दिखाना है। अगला क्वेश्चन बाईसवें नंबर देखिए, ईटानगर और अरुणाचल प्रदेश का जो संबंध है वही संबंध इनमें से किसमें है? ऑप्शन आप दे सकते हो, ऑप्शन नंबर टाइप करो अगर आपको इसका सही आंसर पता है। देखिए अरुणाचल प्रदेश की जो राजधानी है, कैपिटल, वो है ईटानगर, ठीक है। वैसे इसका मतलब है कि यहाँ पे स्टेट का नाम लिखा होगा और यहाँ पे उसके पहले उसकी कैपिटल का नाम लिखा होगा। तो देखते हैं सही कैपिटल कौन सी है। त्रिपुरा की क्या इम्फाल होती है? नहीं। अगरतला होती है। उड़ीसा की कटक है? नहीं। भुवनेश्वर है। उत्तर प्रदेश की कानपुर है? नहीं, लखनऊ है। नागालैंड की क्या कोहिमा है? बिल्कुल, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, फूल गुच्छ से जिस तरह फूल संबंधित है उस तरह यहाँ पर कौन किससे संबंधित है? तो देखिए फूल गुच्छ, जो फूल का गुच्छा होता है वो किससे मिलके बना होता है? फूल से बना होता है। उसी प्रकार जो माला होती है वो मोती से मिलके बनी होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब एक दो क्वेश्चन यहाँ पर मैथ्स के देखते हैं जल्दी से। चौबीसवां नंबर देखिए, एक पुस्तक के के मूल्य को बीस परसेंट घटाने पर वह पुस्तक एक सौ बारह रुपये में प्राप्त होती है, तो उसका प्रारंभिक मूल्य बताइए, यानी कि जो सी पी है, कॉस्ट प्राइस, प्रारंभिक मूल्य, वो बताना है। तो मान लेते हैं एक्स, बिना एक्स के भी सॉल्व हो जाएगा, वो भी मैं बता दूंगा, लेकिन एक्स से आप आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं। मान लेते हैं इसका प्रारंभिक मूल्य एक्स है। अब बीस परसेंट का जो इस एक पुस्तक के मूल्य को बीस परसेंट घटाने पर वो पुस्तक एक सौ बारह की मिलती है। तो अब चलिए बीस परसेंट इसमें घटा देते हैं, तो बीस परसेंट एक्स का घटा देंगे इसमें, और ये फिर कितने की मिलती है? एक सौ बारह में, ठीक है, एक सौ बारह में तो मिलती है बीस परसेंट घटाने पर। अब देखिए इसको कैलकुलेट करते हैं तो ट्वेंटी, ये बीस पंचे सौ हो जाएगा, यानी कि x minus x by five हो जाएगा ये बराबर एक सौ बारह। तो x minus x by five is equals to one one two, एक सौ बारह। अब x में एक x minus पाँच को घटाओगे तो कितना आएगा? चार एक्स बटे पाँच बराबर एक सौ बारह, ठीक है, चार एक्स बटे पाँच बराबर एक सौ बारह। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो चार एकम चार और यहाँ पर चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तेईस में इंटू पाँच करोगे तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एक सौ चालीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन, और किसी क्वेश्चन में डाउट होता है आप कमेंट में बिल्कुल पूछ सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दो बटे पाँच और तीन बटे चार के बीच में है? तीन बटे दस, एक बटे दो, चार बटे पाँच या फिर तीन बटे आठ। ये हम हम लोग का है आखिरी क्वेश्चन, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में देना इसका सही आंसर। अब बात कर लेते हैं आप लोगों के जो कुछ आपके द्वारा जो डाउट्स पूछे गए थे, जैसे कि पहला डाउट था आप लोगों का कि क्या सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं फिर सिर्फ आईटीआई वाले, तो मैं बता दूं सभी लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं जो जो टेंथ पास हैं और अपनी एलिजिबिलिटी डेट ऑफ बर्थ देख लेना, वो मैंने सब वीडियो में बताया अठारह से तेईस है। और देखिए नोटिफिकेशन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। अभी मैं बताता हूँ, जैसे कि आपको डाउट आ रहा था कि फॉर्म अप्लाई कहाँ से करें, फॉर्म निकाले कहाँ से, तो वो सब आपको नोटिफिकेशन से पता चलेगा, नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो नोटिफिकेशन का जो लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके देख लेना। और बाकी चीज़ें कि फिजिकल क्राइटेरिया क्या होगा, जैसे कि फिजिकल में अगर मैं बात करूँ तो सोलह सौ मीटर की रेस होगी और वो आपको साढ़े छः सेकंड में साढ़े छः मिनट में यहाँ पर सॉरी साढ़े छः मिनट में कंप्लीट करनी होगी। और अगर बात करूँ तो हाइट मिनिमम एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए और कुछ के लिए रिलैक्सेशन भी यहाँ पर दिया गया है। और सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, बस आईटीआई वालों को प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाएगी, जो most of the number of post हैं। स्वीपर में सबको सेम प्रेफरेंस मिलेगी और जो बाकी पोस्ट हैं उसमें आईटीआई वालों को प्रेफरेंस दी जाएगी, लेकिन अप्लाई सभी लोग कर सकते हैं। पोस्ट अच्छी खासी है, इस वजह से रिकमेंड करूँगा कि सभी लोग अप्लाई कीजिएगा। और फिर से बता दूं, अगर आप लोग इसके लिए इंटरेस्टेड हो, अगर आप लोगों को और वीडियोस चाहिए सीआईएसएफ की, तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। वीडियो को लाइक कर देना ताकि मुझे पता चल सके कि कितने लोग इंटरेस्टेड हैं, उस हिसाब से मैं आगे वीडियोज़ लाऊँ। और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को ताकि आने वाली वीडियोज़ की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, और नोटिफिकेशन में कोई प्रेस कर लेना सब्सक्राइब करने के बाद, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी करना। धन्यवाद।